तो दोस्तों अभी हमारा जो फर्स्ट वीडियो आया हुआ था Cryptography का, वो आपने देखा था। उसमें हमने अपने जो लेक्चर्स डाले हुए थे उसमें हमने आपको जो Cryptography का इंट्रोडक्टरी पार्ट था उससे हमने आपको इंट्रोड्यूस करवाया था। तो देखिए अब जो हम सब्जेक्ट में अब आगे बढ़ते हुए हमारा जो नेक्स्ट वीडियोज़ आएंगे उनमें जो हमारे सब्जेक्ट की कुछ और कॉमन टर्मिनोलो-, टर्मिनोलॉजीज़ हैं हम उनके बारे में अब फर्दर डिस्कशन करेंगे। तो देखिए जो आपके पास पहला टर्म है वो है आपका Encryption, जो कि इस पर्टिकुलर वर्ड से आपको बार-बार आपको इस सब्जेक्ट में फेस करना पड़ेगा, आपको यह सब्जेक्ट जिसमें आपको बार-बार सुनने को मिलेगा। और फिर हम आ, जैसे ही आपको Encryption वर्ड यूज होगा आप समझ जाएंगे कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। तो देखिए the process of converting plain text into cipher text, सीधी सी बात है, क्या है, प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करने को ही क्या बोला जाता है, Encryption. तो देखिए मैंने आपको जैसे वहाँ पे दिखाया था कि हेलो को हमने प्लस टू प्लस टू जो किया था, हमने J N P P Q करके लिखा था, वो था। यहाँ पे आप देख सकते हैं हेलो है, हेलो को कहा जाता है प्लेन टेक्स्ट, जो कि आपका एक मीनिंगलेस वर्ड है आपके सामने, ठीक है। इसको जब हमने कुछ एल्गोरिदम, पर्टिकुलर एल्गोरिदम लगा के Encryption किया इसको, तो ये बन गया A B D C C E, ये साइफर टेक्स्ट पर्टिकुलर मिल गया हमको। तो इस प्रोसेस को, पूरी प्रोसेस को बोला जाता है Encryption, जिसमें हम प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट करते हैं साइफर टेक्स्ट में। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा Decryption. तो Decryption देखिए क्या होता है, the process of converting cipher text into plain text. इसके रिवर्स को हम बोलते हैं Decryption. जैसे कैसे, देखिए यहाँ पे क्या था, हेलो था आपका प्लेन टेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट को हमने साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट किया, वो प्रोसेस हो गई Encryption. अब हम इस साइफर टेक्स्ट को, मतलब A B D C C E को हम रिवर्स प्रोसेस लगाएंगे तो ये डिक्रिप्ट होकर आपको हेलो दे देगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है आपका Decryption. क्लियर है यहाँ से, ठीक है। अब हम आते हैं हमारा जो Cryptosystem क्या होता है। तो देखिए the softwares and hardwares which are required to complete the task encryption and decryption are combinedly known as Cryptosystems. तो देखिए Encryption और Decryption को परफॉर्म करने के लिए जो भी हमें सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है या जिनकी मदद से हम Encryption और Decryption प्रोसेस को परफॉर्म कर पाते हैं, तो उनको कंबाइंडली क्या बोला जाता है आपका Cryptosystem. तो ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। तो आइए दोस्तों अब आगे देखते हैं। तो आइए थोड़ा समझते हैं हम इनके एप्लीकेशंस के बारे में कि इनके एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पर हैं। तो सबसे हम पहले बात करेंगे इन कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन किस तरह का होगा, कोई वर्बल कम्युनिकेशन नहीं कि मैं आपसे कह रहा हूँ या फिर आप मुझसे कह रही है, इस तरह के एप्लीकेशन में यहाँ पर ये काम नहीं करता है, ठीक है। आप इसको ध्यान रखिएगा। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो इसका एप्लीकेशन है वो है कम्युनिकेशन में, और वो कम्युनिकेशन किस तरह का होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक या फिर डिजिटल कम्युनिकेशन होना चाहिए, ठीक है। इन स्टोरेज में जैसे आपको डेटा स्टोर्ड है आपका सर्वर्स पर या फिर मेमोरी पर आपका डेटा स्टोर है, तो वहाँ पे आप Encryption लगा सकते हैं डेटा को सिक्योर करने के लिए कि कोई और आपके डेटा को एक्सेस ना कर पाए, ठीक है।
और जैसे सर्वर्स पर है, सर्वर्स पर भी Encryption लगा हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद है वॉइस कॉल्स, वॉइस कॉन्फ्रेंसेस और आपका video conferences, real time chatting platforms जैसे आपका फेसबुक है और आपका व्हाट्सएप है। व्हाट्सएप में आपने देखा होगा कई बार एंड टू एंड एनक्रिप्टेड लिखा हुआ आता है, मतलब आप जो एक मैसेज एक जगह से दूसरी जगह भेजेंगे तो वो एनक्रिप्टेड होगा और अगर कोई थर्ड पार्टी उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा ना। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसेस भी हैं, जैसे आपने एक कनेक्शन मान लीजिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग चालू किया किसी और के साथ तो वो आपका एनक्रिप्टेड रहेगा, मतलब कोई और उसके बारे में नहीं जान पाएगा, ठीक है। तो थोड़ा हम देखिए, हम देखते हैं कि कम्युनिकेशन में ये किस तरह से काम करता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपका पी सी वन रखा हुआ है जो कि आपका पर्सनल कंप्यूटर वन है, यहाँ पे आपका पी सी टू रखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, देखिए मान लीजिए आपको कोई पर्टिकुलर फाइल, फाइल भेजनी है, ठीक है, आपको पी सी वन से पी सी टू में, तो पी सी वन से पी सी टू में भेजने के लिए आपको क्या चाहिए, देखिए पहले हमने क्या किया, आपको जो फाइल भेजनी है उसको अपने पी सी वन पर एनक्रिप्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पे एनक्रिप्ट हो गई, आपके पास एक पर्टिकुलर की वगैरह है, उससे आपने इस फाइल को एनक्रिप्ट कर लिया, पासवर्ड लगा दिया, पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल हो गई। अब आपको वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करनी है, तो आपको एक ज़रूरत पड़ेगी प्रोटोकॉल की, जिसके ज़रिए आप उस फाइल को इस पर्टिकुलर पीसी पर भेजेंगे नेटवर्क के थ्रू, वो इंटरनेट हो सकता है या फिर कोई प्राइवेट नेटवर्क हो सकता है, ठीक है। अब देखिए ये फाइल जो पर्टिकुलर फाइल थी वो इस पीसी से इस पीसी में जाएगी, ठीक है, और वो लॉक रहेगी, इस पूरे अपने रास्ते में वो लॉक रहेगी। अब ये जब इस पीसी में पहुंचेगी तो इस यूज़र के पास भी वो पर्टिकुलर की होना चाहिए, जिससे कि आपका मतलब मेरा कहने का मतलब उसके पास पासवर्ड होना चाहिए जिससे कि वो उस फाइल को ओपन करेगा। तो इस तरह से ये, ये, ये चीज़ यूज़ होगी हमारी कहाँ पे, कम्युनिकेशन में, क्लियर। अब हम थोड़ा सा बात करें स्टोरेज में कैसे होगा। देखिए तो स्टोरेज की अगर हम बात करें, स्टोरेज में ये आपका पी सी वन है, ठीक है। तो देखिए पी सी वन जब हार्ड डिस्क से कम्युनिकेट करता है, अगर कोई Encryption यूज़ नहीं हुआ तो data saved in unencrypted form में, तो आप देखेंगे कि जो आपका डेटा होगा वो डिस्क में अनएनक्रिप्टेड फॉर्म में होगा। मतलब अगर कोई भी हो, अगर एडमिनिस्ट्रेटर हो या फिर कोई और यूज़र हो आपके पर्सनल कंप्यूटर का, तो वो भी उस डेटा को एक्सेस पा सकता है क्योंकि वो अनएनक्रिप्टेड है। अब अगर हम बात करें Encryption यूज़ किया, देखिए ये आपका पीसी है, यहाँ पे आपने पर्टिकुलर डेटा पे हार्ड डिस्क में आपने Encryption यूज़ किया है, तो जो आपका डेटा होगा हार्ड डिस्क में वो एनक्रिप्टेड होगा। मतलब अगर आपके अलावा, जैसे मान लीजिए आप पासवर्ड सिर्फ आपको पता है और अगर किसी और को नहीं पता, तो वो उस डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो देखिए यहाँ पे data saved in encrypted form, ठीक है, तो ये है। अब देखिए बेसिकली अगर हम देखें, cryptography is used where there is any type of digital communication. किसी भी तरह की अगर डिजिटल कम्युनिकेशन हो रही है तो वहाँ पर हम Cryptography का इस्तेमाल कर सकते हैं उस पर्टिकुलर कम्युनिकेशन को सिक्योर करने के लिए। Its main use is for maintaining privacy to extremum and data loss to minimum. इसका जो मेन यूज़ है, प्राइवेसी को हम एक्सट्रीमम में रखेंगे, मतलब मैक्सिमम रखेंगे बिल्कुल, और जो आपका जो डेटा लॉस है उसको हम मिनिमम में रखेंगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो जो हमारा है वो यहीं तक, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है, ठीक है। और आपके जो भी क्वेश्चन हैं वो हमारे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको आंसर करूँगा। और जल्दी ही हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।